नमस्कार दोस्तों, दिन भर की सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं, जहां पर एक एक करके चलेंगे। तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार आप तक आगे इसी वीडियो के माध्यम से पहुंचाएंगे, इसलिए लगातार हमारे साथ आगे इसी वीडियो में बने रहिएगा। तो वहीं दोस्तों, खबरों की तरफ बढ़ने से पहले अगर आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अगर आप लोगों को आगे ये वीडियो पसंद आए तो एक प्यार भरा लाइक वीडियो को जरूर कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत। दरअसल दोस्तों, पहली बड़ी खबर आप लोगों को बताते चलें, लोकसभा में कांग्रेस के नेता राहुल गांधी का जबरदस्त भाषण देखने को मिला है। संसद की सदस्यता बहाल होने के बाद पहली बार जमकर के गरजे हैं राहुल गांधी। जी हां दोस्तों, खबर बताते चलें, लोकसभा में बोलते हुए कांग्रेस के सांसद राहुल गांधी ने कहा है कि अध्यक्ष महोदय, सबसे पहले मैं आपको मुझे लोकसभा के सांसद के रूप में बहाल करने के लिए धन्यवाद करना चाहता हूं। जब मैंने पिछली बार बात की थी तो शायद मैंने आपको परेशानी दी थी, क्योंकि मैंने अडानी पर ध्यान केंद्रित किया था। शायद आपके वरिष्ठ नेता को दुख हुआ, उस दर्द का असर आप पर भी हुआ होगा, इसके लिए मैं आपसे माफी मांगता हूं, लेकिन मैंने जो भी कहा सच कहा। राहुल गांधी ने आगे कहा है कि आज भाजपा के मेरे दोस्तों को डरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आज मेरा भाषण अडानी पर केंद्रित नहीं है। इस दौरान राहुल गांधी ने जमकर के निशाना साधा है और मणिपुर का मुद्दा भी उठाया है लोकसभा में। राहुल गांधी ने अपने बयान में कहा है कि हिंदुस्तान के लोगों को समझने के लिए मैंने भारत जोड़ो यात्रा की। भारत अहंकार को एक सेकंड में मिटा देता है, मैं दिमाग से नहीं दिल से बोलता हूं। मणिपुर हिंसा पर बोलते हुए राहुल गांधी ने कहा है कि पीएम मोदी के लिए मणिपुर हिंदुस्तान नहीं है। ये यहाँ पर राहुल गांधी जबरदस्त तरीके से तमाम मुद्दों पर पहली बार सदस्यता बहाली के बाद गरजे हैं संसद के अंदर। अगर आप लोग भी राहुल गांधी के समर्थन में हैं तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगली अपडेट बताते चलें, कांग्रेस के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे चुनावी राज्यों का दौरा करेंगे। कांग्रेस शासित छत्तीसगढ़ से शुरुआत, अभियान को मिलेगी धार। खबर बताते चलें, कांग्रेस के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे कांग्रेस के चुनावी अभियान की शुरुआत करने के लिए पांच राज्यों जैसे कि छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, तेलंगाना और मिजोरम का दौरा करेंगे। ताबड़तोड़ तरीके से इन राज्यों में जल्द ही विधानसभा चुनाव होने वाले हैं और इन सब के बीच में बताते चलें, कांग्रेस के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने संसद के मौजूदा मानसून सत्र के समापन के तुरंत बाद अगले सप्ताह से ही मैदान में उतरने की योजना बनाई है और इसकी जानकारी कांग्रेस के सूत्रों ने दी है। सूत्रों ने बताया है कि वह उन राज्यों में रैलियों को संबोधित करेंगे जहां पर इस साल के अंत में विधानसभा के चुनाव होने वाले हैं। कांग्रेस पार्टी के सूत्रों के अनुसार खड़गे छत्तीसगढ़ के रायपुर से अभियान की शुरुआत करेंगे और वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस के नेता राहुल गांधी मोर्चा संभालेंगे भारत जोड़ो यात्रा शुरू करके।
बताते चलें, भारत जोड़ो यात्रा का दूसरा चरण गुजरात से मेघालय तक होगा, जिसको लेकर के कांग्रेस पार्टी के दिग्गज नेताओं ने 16 अगस्त को एक बड़ी बैठक बुलाई है भारत जोड़ो यात्रा के संबंध में, जिसमें पूरी योजना तैयार की जाएगी। ये यहाँ पर खबर है दोस्तों, एक और अपडेट बताते चलें। पद छोड़ने के बाद जज कुछ भी कहें, वह सिर्फ राय है। राज्यसभा में पूर्व सीजेआई रंजन गोगोई के बयान पर सीजेआई की टिप्पणी सामने निकल के आई है। प्रधान न्यायाधीश डीवाई चंद्रचूड़ ने कहा है कि न्यायाधीश के पद से हटने के बाद वे जो कुछ भी कहते हैं वह सिर्फ राय होती है और बाध्यकारी नहीं होती है। संविधान के मूल ढांचे के सिद्धांत पर पूर्व प्रधान न्यायाधीश रंजन गोगोई की टिप्पणी का सुप्रीम कोर्ट में जिक्र किए जाने के बाद सीजेआई चंद्रचूड़ की तरफ से यह बयान सामने निकल के आया है। दरअसल दोस्तों, आप लोगों को बताते चलें, राज्यसभा के मनोनीत सदस्य गोगोई ने राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली सरकार संशोधन विधेयक 2023 पर चर्चा में भाग लेते हुए राज्यसभा में इस बिल का समर्थन किया था। बताते चलें, सीजेआई के सामने इस मुद्दे को यहां पर वरिष्ठ अधिवक्ता कपिल सिब्बल ने उठाया। ये यहां पर खबर आई है। एक और अपडेट बताते चलें। ईडी ने झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन को पूछताछ के लिए भेजा समन, जमीन घोटाले से जुड़ा है पूरा मामला। खबर बताते चलें, ईडी ने झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को समन भेजा है। कथित जमीन घोटाले के मामले में यह एक्शन लिया गया है। आप लोगों को बता दें कि सीएम सोरेन पर करीब 1000 करोड़ रुपए के जमीन घोटाले का आरोप है। सीएम सोरेन के करीबी पंकज मिश्रा को ईडी पहले ही इस केस में गिरफ्तार कर चुकी है और अब इस मामले में सीएम सोरेन को 14 अगस्त को ईडी ने पूछताछ के लिए समन भेजा है, जिसके बाद यहां पर अब एक बार फिर से विपक्ष और भाजपा आमने सामने आ सकते हैं। इसके साथ ही एक और अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। पश्चिम बंगाल, केरल, यूपी और झारखंड समेत छह राज्यों की सात सीटों पर विधानसभा उपचुनाव की घोषणा कर दी गई है। पाँच सितंबर को होगा मतदान। खबर बताते चलें, चुनाव आयोग की तरफ से झारखंड, त्रिपुरा, केरल, पश्चिम बंगाल, यूपी और उत्तराखंड की सात सीटों पर विधानसभा उपचुनाव कार्यक्रम की घोषणा की गई है। चुनाव आयोग के अनुसार उपचुनाव पाँच सितंबर को होंगे और वोटों की गिनती आठ सितंबर को होगी। इसके साथ ही एक और अपडेट की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। राज्यसभा के अंदर जबरदस्त हंगामा देखने को मिला है। पीयूष गोयल के खिलाफ विशेषाधिकार हनन का प्रस्ताव लाया है विपक्ष। गद्दार टिप्पणी पर संसद से किया है वॉकआउट, कहा माफी से कम कुछ भी मंजूर नहीं है। जी हां दोस्तों, संसद में तीखी नोकझोंक के बीच में विपक्षी दलों ने राज्यसभा में सदन के नेता पीयूष गोयल के खिलाफ विशेषाधिकार हनन का प्रस्ताव पेश किया। विपक्षी नेताओं का कहना है कि पीयूष गोयल ने विपक्षी दलों के इंडिया गठबंधन और उसके नेताओं को गद्दार कहा था, जिसको लेकर के विपक्षी नेताओं ने कड़ा ऐतराज जताया है।
बताते चलें, विशेषाधिकार नोटिस पर हस्ताक्षर करता कांग्रेस के नेता ने कहा है कि सदन के पटल पर उनकी ओर से माफी से कम कुछ भी नहीं चलेगा। बताते चलें, जिन अन्य दलों के नेताओं ने नोटिस दिया है उनमें टीएमसी, आम आदमी पार्टी, आरजेडी, द्रमुक और जेडीयू, एनसीपी, वामपंथी दल शामिल हैं। ये यहाँ पर खबर सामने निकल के आई है। एक और अपडेट की तरफ चलते हैं। नौ साल में केंद्र ने गिराई हैं नौ सरकारें, सदन में भड़की हैं एनसीपी की सांसद सुप्रिया सुले। खबर बताते चलें, लोकसभा में विपक्ष के अविश्वास प्रस्ताव पर बोलते हुए एनसीपी की सांसद सुप्रिया सुले ने केंद्र सरकार पर जमकर के हमला किया है। सांसद सुप्रिया सुले ने साल 2014 के लोकसभा चुनाव से पहले बीजेपी के नारे और वादे याद दिलाते हुए केंद्र सरकार को मणिपुर में महिलाओं के साथ हुई घटना को लेकर के घेरा है। इसके साथ ही सुप्रिया सुले ने मोदी सरकार पर निशाना साधते हुए यह भी कहा है कि बीजेपी ने बीते नौ सालों के अंदर कई राज्यों की सरकारें गिराई हैं, उनके शासन में महँगाई चरम पर पहुँच गई है। सुले ने आगे कहा है कि बीजेपी ने अरुणाचल, मणिपुर, मेघालय, उत्तराखंड, कर्नाटक, गोवा, पुडुचेरी, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में सिर्फ सरकार गिराई है। ये यहाँ पर एनसीपी की सांसद सुप्रिया सुले काफ़ी हमलावर नजर आई हैं केंद्र सरकार पर पूरे मामले को लेकर के। इसके साथ ही एक और अपडेट की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। इंडिया के संयोजक बनेंगे नीतीश कुमार, सोनिया गांधी को मिल सकती है बड़ी जिम्मेदारी, मुंबई की बैठक में होगा बड़ा ऐलान। 26 दलों के विपक्षी गठबंधन के द्वारा लोकसभा चुनाव के लिए बनाए गए इंडिया गठबंधन के दो दिग्गज नेताओं को आगामी बैठक में बड़ी जिम्मेदारी दी जा सकती है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार इंडिया के संयोजक बन सकते हैं, जबकि कांग्रेस की पूर्व अध्यक्ष सोनिया गांधी को अलायंस का चेयरपर्सन बनाया जा सकता है। इंडिया की ओर से 11 सदस्यीय कोऑर्डिनेशन कमेटी भी बनाई जा रही है। विपक्षी दलों की अगली बैठक मुंबई में 31 अगस्त और 1 सितंबर को होगी। यह पहली बार होगा जब यह बैठक उस राज्य में आयोजित की जा रही है जहां पर इंडिया गठबंधन में शामिल किसी भी दल की सरकार नहीं है और यहां पर सोनिया गांधी को बड़ी जिम्मेदारी मिलती हुई नजर आएगी। ये यहां पर इस समय की आज की तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार थे जो हमने आप लोगों तक दोस्तों पहुंचाए। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इन खबरों को, मुख्य समाचारों को शेयर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों में। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।